फायर बोल्ट ग्लाडियेटर तो आज हम फायर बोल्ट ग्लाडियेटर के जो स्टेप्स होते हैं उनको रिमूब करने वाले हैं इसमें आपको इस्कूरू सिस्टम दिये हुआ है अगर आपको इस वोच से कोई भी इंफर्मेशन चाहिए तो आपको सब कुछ चैनल पर मिल जाएगा मेक शूर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करते हैं ताकि कोई भी इंफर्मेशन आपसे मिस ना हो तो हमने चारो स्कूरू को ओपन कर लिया और हम इनको स्टैप्स को रिमूब करके देखते हैं तो यह देख सकते हैं कि आप कितने इजी आप इनको हटा सकते हैं आप देख सकते हैं इन straps में इस तरह का mechanism दिया हुआ है तो इस तरीके से आपको अलग से मार्केट से straps लेने पड़ेंगे हैं जो आप इनको change करना जाते हैं watch के अंदर आपको कुछ इस तरह का mechanism देखने के लिए मिलेगा अगर जो आपकी watch related कोई भी query है तो आप नीचे comment कर सकते हैं